Hello and welcome to MM Academy. मैं हूं Shashank Lakhera. Now recently आपने इस न्यूज़ को तो सुन लिया होगा कि Supreme Court ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है एक बच्चे को लेके कि बच्चे का जो सरनेम है वो सिर्फ और सिर्फ उसकी माँ जो है तय करेगी। देखो एक्चुअली में ये पहले आंध्र प्रदेश का जो कोर्ट है उसने यहाँ पे ये कहा था कि ये जो आ, नाम तय करना है ये सिर्फ और सिर्फ जो है माँ के हक में नहीं होगा, उसके जो और भी लोग हैं वो यहाँ पे तय कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद Supreme Court ने यहाँ पे ये कहा कि ये बिल्कुल गलत है, आप कैसे किसी बच्चे को सरनेम से जो है रोक सकते हो, मतलब उसका सरनेम चेंज होगा तो उसको काफ़ी सारी चीज़ें जो है यहाँ पे हैम्पर करेंगी, उसको काफ़ी ज़्यादा है प्रॉब्लम होगी, उसको काफ़ी सारे उसकी जो मानसिक स्थिति है उस पर काफ़ी ज़्यादा जो है इम्पैक्ट पड़ेगा। इसी को लेकर Supreme Court ने एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन दिया है। इस पर आपको आर्टिकल भी देखने को मिलेगा, in India mother has the right to decide surname of child, Supreme Court. तो रिसेंटली Supreme Court ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट दी है, इसको डिस्कस करेंगे हम। इस पे एक और आर्टिकल एबीपी न्यूज़ का, Supreme Court ने मां के हक में सुनाया बड़ा फैसला, बच्चे का उपनाम तय करने का दिया अधिकार। तो मेनली अब जो है जो माँ होंगी वही जो आ, सरनेम होगी वो तय करेंगे कि बच्चा जो है क्या सरनेम लगाएगा। देखो इसका सिंपली एक रीज़न भी है कि नेचुरल जो गार्जियन है वो मदर और फादर होते हैं, लेकिन अगर फादर नहीं है तो सिंपली बच्चे के जो गार्जियन होंगे वो उसकी माँ ही जो है कहलाएगी। तो डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में कि एक्चुअली में Supreme Court ने कहा क्या है और आंध्र प्रदेश ने किस मुद्दे पे जो है इस बात को कहा था और आखिर में Supreme Court जो है क्या कहता है। तो काफी कुछ जो है आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। उसके पहले अगर आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे स्मार्ट कोर्सेज तो कर सकते हो। आपको सिंपली करना क्या होगा, आपको डाउनलोड करना होगा, फिर आपको साइन अप करना है। आप दो वीडियोस लेक्चर देख सकते हो, डेमो लेक्चर होंगे, फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेस करना है, कोर्सेज एंजॉय करना है। एक ही सब्सक्रिप्शन में आप सभी कोर्स अवेल कर पाओगे और आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा M M academy dot in ये हमारी वेबसाइट है, आप वेबसाइट पर भी लॉगिन कर सकते हो। ना देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको यहाँ पे ये समझना होगा कि Supreme Court ने रिसेंटली थर्सडे को एक जो है यहाँ पे जजमेंट दी है। उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि मदर जो है ओनली नेचुरल गार्जियन होती है child की, मतलब मदर और फादर दोनों होते हैं, लेकिन मान लो फादर नहीं है, सिर्फ मदर है, तो मदर जो है लीगल गार्जियन कहलाएंगी किसकी, child की। और इनको यहाँ पे अधिकार है, इनको राइट है कि वो सरनेम child का जो है डिसाइड करें। मान लो अगर उसकी माँ ने दूसरी शादी कर ली है तो वो उधर का जो है नाम बिल्कुल जो है रख सकती है, मतलब उसकी माँ डिसाइड करेगी कि एक्चुअली में वो जो है क्या नाम लगाएगा। देखो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे कि अगर फर्स्ट हस्बैंड जो है नहीं है और यहाँ पे सेकंड शादी होती है तो भी अगर वो बच्चा जो है नई फैमिली में जाता है तो वो किस फैमिली का जो सरनेम है वो यहाँ पे यूज़ करेगा। तो ये जो पूरा हक है ये उसकी माँ को दिया जाता है, माँ ही जो है डिसाइड करेगी। अब देखो जो बेंच है जस्टिस दिनेश महेश्वरी की, इसके अलावा जो कृष्ण मुरारी की, उन्होंने यहाँ पे ये कहा कि the mother being the only natural guardian of the child has the right to decide the surname of the child, she also has the right to give the child in adoption. मतलब मदर का जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल देखने को मिलेगा। मदर नेचुरल गार्जियन होती है child की, उसके पास राइट है, अधिकार है कि वो अपने बच्चे का सरनेम डिसाइड कर ले। इसके अलावा अगर वो एडॉप्शन भी देती है, मतलब अगर कोई वो चाहती है कि ये बच्चा हमारे साथ रहे या ना रहे, मतलब उसके फर्स्ट जो शादी हुई थी उसका बच्चा था, अगर वो चाहती है कि ये हमारे साथ रहे या ना रहे, तो जो एडॉप्ट लोग यहाँ पे करेंगे, जिसको भी एडॉप्शन करना होगा, तो उसका भी लीगल राइट जो है माँ यहाँ पे देगी। मतलब अगर दादा दादी के पास भी जो फर्स्ट हस्बैंड है उसके मम्मी पापा भी यहाँ पे रखना चाहते हैं, तो मेनली तब भी जो कंडीशंस है वो माँ के ऊपर ही आ रही है। मतलब माँ जो है लीगल गार्जियन होगी, माँ ही यहाँ पे परमिशन देगी, मदर जो है परमिशन देगी कि हाँ मैं इसको जो है अडॉप्ट करना चाहती हूँ या अडॉप्ट जो है अडॉप्शन करवाना चाहती हूँ, कोई जो है इसको अडॉप्ट कर ले, तो ये जो राइट है ये पूरी मदर का है। अब देखो ये पूरा मैटर यहाँ पे आया कैसे था, तो जो पेरेंट्स हैं, मतलब जो एक बच्चा था उसके फादर जो है पहले यहाँ पे एक्सपायर हो गए, तो उसके दादा दादी ने जो है केस लगाया आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में। ये 9 अप्रैल 2008 की बात है। इन्होंने जो है पिटीशन एक फाइल करी अंडर सेक्शन 10 जो कि वार्ड्स एक्ट है 1980 का। इसमें जो गार्जियन है माइनर child के, उसके लिए जो है यहाँ पे पिटीशन फाइल करी गई थी, लेकिन इस पिटीशन को जो है रिजेक्ट कर दिया लोअर कोर्ट में। उसके बाद ग्रैंड पेरेंट्स जो है उसके हाई कोर्ट गए, मतलब बच्चे बच्चे के जो दादा दादी है वो हाई कोर्ट गए कि ये बच्चा जो है हमारे साथ रहेगा और हमारा जो है सरनेम यहाँ पे यूज़ करेगा। तो आंध्र प्रदेश कोर्ट ने जो है इसको यहाँ पे बिल्कुल सही कहा कि हाँ बच्चा जो है बिल्कुल आपका सरनेम जो है बिल्कुल आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, आप ही का सरनेम जो है ये लगाएगा। लेकिन हुआ क्या, उसके बाद जो मदर है उसको कुछ जो है यहाँ पे आपत्ति थी, तो अब जब हाई कोर्ट ने डिसीजन दे दिया तो जो माँ है वो Supreme Court पहुंच गई। तो Supreme Court ने हाई कोर्ट के जो जजमेंट है उसको जो है चैलेंज करते हुए यहाँ पे ये कहा कि भैया हाई कोर्ट जो भी यहाँ पे कह रहा है ये बिल्कुल गलत है, हाई कोर्ट को जो है कंडीशन समझनी चाहिए, उस बच्चे पे जो है क्या असर पड़ेगा। इसके अलावा दूसरी चीज़ यहाँ पे ये भी है कि जो तथ्य हैं, मतलब जो सामने एविडेंस है, उसको देखते हुए, पूरी सिचुएशन को देखते हुए जो हाई कोर्ट ने डिसीजन दिया है ये बिल्कुल यहाँ पे गलत है। आंध्र प्रदेश कोर्ट जो है कुछ भी यहाँ पे कह रही है। अब इसी को लेके जो आंध्र प्रदेश कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि हाँ जो child की जो है फादर की डेथ हो गई है, उसकी मदर जो है सिर्फ यहाँ पे है, तो ये नेचुरल पेरेंट्स तो हैं, लेकिन जो सरनेम का राइट है वो दादा दादी को भी जो है दिया जाता है। आंध्र प्रदेश कोर्ट ने यहाँ पे ये कहा। अब आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट ने जब ये डिसीजन दिया कि दादा दादी का भी जो है इन्वॉल्वमेंट होगा, माँ के पास जो है लीगल राइट तो है, इसके साथ साथ जो फैमिली का है वो भी इन्वॉल्वमेंट आपको देखने को मिलेगा। तो जो माँ है उसने क्या किया, Supreme Court में जो है एक पिटीशन दायर करी इसी केस को लेके। तो Supreme Court ने जो आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट का जो डिसीजन था उसको रिवर्स करते हुए यहाँ पे ये कहा कि भाई अगर फर्स्ट फादर जो रहे, मतलब child के जो पहले पिता रहे उनकी यहाँ पे डेथ हो गई है, अब सिर्फ मदर है, तो उसके नेचुरल पेरेंट्स कौन हुई, वो तो सिर्फ उसकी माँ है, तो उसके पास जो है यहाँ पे राइट है कि वो अपने बच्चे का सरनेम जो है डिसाइड करेगी। इसके अलावा हाई कोर्ट को अपने जजमेंट को जो है सोचना चाहिए कि उन्होंने जो है किस तरीके का यहाँ पे जजमेंट दिया, उस बच्चे पे जो है क्या असर पड़ेगा। आप खुद सोच के देखो कि अगर कोई एक बच्चा है, उसकी माँ ने जो है यहाँ पे दूसरी शादी कर ली, ठीक है, अब वो बच्चा मान लो उनके साथ रह रहा है, और अगर वो फर्स्ट फादर का सरनेम यहाँ पे यूज़ करेगा तो जिस नई फैमिली में वो यहाँ पे रह रहा है तो उसको कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम जो है फेस करनी पड़ेगी। पूरे दिन भर जो है उसके दिमाग में यही चलता रहेगा, लाइफ टाइम जो है उसके दिमाग में यही चलता रहेगा कि मैं जो है ये सरनेम क्यों यूज़ कर रहा हूँ, बाकी सब तो ये सरनेम यूज़ करते हैं। तो मेनली कहीं ना कहीं एक ग्लिंच जो है आपको देखने को मिलेगी, एक प्रॉब्लम जो है देखने को मिलेगी। और Supreme Court ने यहाँ पे ये भी कहा कि ये जो है एक तरीके से उसको मेंटली जो है टॉर्चर भी होगा। बिल्कुल सही बात है कि जिस तरीके का डिसीजन जो है हाई कोर्ट ने दिया था ये बिल्कुल गलत है। इसके बाद Supreme Court ने जो है अपना यहाँ पे डिसीजन दिया और Supreme Court ने यहाँ पे ये भी कहा कि अगर फर्स्ट हस्बैंड की जो है डेथ हो जाती है तो सिर्फ मदर जो है एक नेचुरल नेचुरल जो है पेरेंट्स होगी और उसके पास जो है राइट होगा कि वो सरनेम का child जो है डिसाइड करे, जो कि जो है बिल्कुल मेरे हिसाब से यहाँ पे सही है। और लास्ट में Supreme Court ने एक पॉइंट भी ऐड किया। Supreme Court ने लास्ट में ये कहा कि ये जो है सरनेम ये child के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि ये लाइफ लॉन्ग जो है चलेगा। अगर ये जो है इसकी आइडेंटिटी यहाँ पे दर्शाता है कि ये इस फैमिली से बिलोंग करता है, अगर आप इसका सरनेम जो है चेंज कर दोगे, मतलब ये पुरानी फैमिली का सरनेम अगर यूज़ करता रहेगा तो उसको यहाँ पे लगेगा कि मैं ये किस फैमिली में रह रहा हूँ, मैं सरनेम यहाँ पे कुछ और यूज़ कर रहा हूँ, दूसरे लोग जो है कुछ और सरनेम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे तो मेंटली उस लड़के को जो है काफ़ी ज़्यादा हैम्पर होगा, मतलब उस child को काफ़ी ज़्यादा जो है हैम्पर होगा। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए Supreme Court ने जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया है कि मदर जो है वही तय करेगी कि बच्चे का जो है सरनेम क्या होगा। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का। सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।